तो यार पिछली वीडियो में हम देख चुके हैं किस तरह से एक shorts ऐप बनाते हैं। एक स्टैटिक डेटा के साथ हम लोगों ने ऐप बनाई थी और आज की इस वीडियो में हम लोग इसको Firebase के साथ कनेक्ट करेंगे और आने वाली वीडियोस में इसको हम थर्ड पार्टी सर्वर्स के साथ भी कनेक्ट करेंगे।
तो यार अभी तक की इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे एक shorts ऐप बना चुके हैं जिसमें हम लोग स्टैटिक डेटा ले रहे हैं जी। ठीक है जी, यहाँ से हम लोग स्टैटिक डेटा के साथ इसमें shorts को प्ले कर रहे हैं। अब हम लोग क्या करने वाले हैं, Firebase के साथ इसको कनेक्ट करेंगे। आने वाली वीडियोस में हम लोग इसको कस्टम सर्वर के साथ भी कनेक्ट करेंगे एपीआई की हेल्प से। ठीक है जी, हर चीज़ यहाँ पे सीखेंगे, लेकिन एपीआई वाले काम करने से पहले हमको Firebase की चीज़ देखनी पड़ेगी। हमको देखना पड़ेगा कि हमको डेटा सेट कैसे करना है। ठीक है, तो ये सर्वर वाली वीडियो से पहले ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट है। इस कोड को इम्प्लीमेंट जरूर करना, क्योंकि इसी से आगे हम लोग जो इसका नेक्स्ट पार्ट आएगा सर्वर वाला उस पर इम्प्लीमेंट करेंगे, तो ये वीडियो आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाली है। तो आज हम Firebase के थ्रू डेटा लेंगे और जब हम Firebase पे कुछ डेटा चेंज करें तो यहाँ पे हमारी ऐप के अंदर भी चेंज हो जाए। फिर इसके साथ ही हम लोग यहाँ पे शेयर बटन और डाउनलोड बटन को भी नेक्स्ट पार्ट में हम लोग यहाँ पे लाने वाले। तो इन पार्ट्स को स्किप मत करना, अगर पहला पार्ट देखा इस पार्ट को जरूर देखना। धीरे धीरे जितने हम लोग पार्ट इसमें सीरीज में अपलोड करते जाएंगे सब आपको देखने हैं। ठीक है,
हाँ वीडियो देख रहे हो, लाइक नहीं किया, सब्सक्राइब नहीं किया, यार सब्सक्राइब और लाइक करो पहले,
तभी आपको ये सक्सेसफुली आप इसको सीख पाओगे। अब देखो जी, यहाँ पे हम लोगों ने सिंपल मेन एक्टिविटी में ये डेटा हैंडलर वगैरह बनाया हुआ था और यहाँ से हम लोग डेटा इसको सेट कर रहे थे, कस्टम डेटा सेट कर रहे थे, जो हम लोगों ने यहाँ पे डाला हुआ था वही वहां पे जा रहा था। अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग Firebase के साथ इसको कनेक्ट कर देंगे। तो Firebase का यहाँ से ओपन करेंगे Firebase, और यहाँ से आपके Firebase की सारी चीज़ें खुल जाएंगी। तो हमने रियल टाइम डेटाबेस लेना है और गेट स्टार्टेड में जाके कनेक्ट कर लेना है। अच्छा, कनेक्ट नहीं होता तो वो रहने दो, यहाँ से add real time database SDK to your app यहाँ से कर लेना। ठीक है, कनेक्ट को रहने दो यहाँ से, कई बार यहाँ से कनेक्ट नहीं हो पाता। तो ये काम करने के बाद आपने बस यहाँ पे डिपेंडेंसी ऐड करनी है, तो ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऐड हो जाएगी Firebase की डिपेंडेंसी। आप देखोगे यहाँ पे रियल टाइम डेटाबेस डेटाबेस की डिपेंडेंसी ऐड हो गई। तो इसको सिंक होने दो। हम आ जाते हैं यहाँ पे, हम आएंगे ग्रेडल में। अब ग्रेडल में हमको एस एच ए वन की चाहिए यहाँ से, तो यहाँ पे आपने साइनिंग रिपोर्ट लिखना है और उसको एंटर कर देना, तो आपकी यहाँ पे एस एच ए वन की आपको मिल जाएगी। ठीक है जी, तो एस एच ए वन की के ऊपर भी वीडियो बना चुका हूँ, अगर आपको नहीं यहाँ पे ली जा रही एस एच ए वन की फाइंड नहीं कर पा रहे हो तो यहाँ से इस तरह से आप फाइंड कर सकते हो, अदरवाइज आप उस वीडियो को भी देख सकते हो। ठीक है, तो यहाँ से हम लोग एस एच ए वन की ली, यहाँ पे गए और यहाँ से हम लोग इसको प्रोजेक्ट को कनेक्ट कर रहे हैं। ये मेरे पास ऑलरेडी एक प्रोजेक्ट है, ठीक है, तो इस पर मैं कनेक्ट कर रहा हूँ अपनी ऐप को। यहाँ पे इसका कंटेक्स्ट भी चाहिए, ये चाहिए, पैकेज नेम चाहिए, तो मैं इसको कॉपी कर रहा हूँ पैकेज नेम को यहाँ पे डाल के हम लोग इसको shorts नाम दे देते हैं और रजिस्टर कर लेते हैं। ठीक है, इतना काम कर लेते हैं, इसको एक बार कनेक्ट कर लेते हैं। अगर आपने कनेक्ट कर लिया है तो थोड़ा सा इस वीडियो को हल्का सा स्किप कर लो पंद्रह बीस सेकंड के लिए। ठीक है, तो मैं यहाँ से सर्विसेज डॉट जेसन की फाइल डाउनलोड कर लेता हूँ। चलो जी, यहाँ से स्टार्ट करते हैं फिर से। तो ये सारा कनेक्ट हो चुका है। यहाँ से मैं क्या कर रहा हूँ, इस गूगल सर्विसेज डॉट जेसन को, इस स्टेप को ना आप हर बार कर लेना Firebase का जब भी कनेक्ट कर रहे हो ना, इस तरह से ऐड करके ना, अगर ऐड है पहले से तो इसका सर्विसेज डॉट जेसन को डाउनलोड कर लेना। यहाँ से पैकेज नेम भी चेक कर लेना, एस एच ए वन की भी चेक कर लेना, और यहाँ पे एक एस एच ए वन की के साथ ना एक की और आती है, ठीक है, एक S H A two fifty six भी आती है, इसको भी ऐड कर लेना अगर ये वर्क नहीं करता तो। फिलहाल के लिए हम लोग इस तरह से चल के चलेंगे आगे। ठीक है, ये काम हम लोग कर दिया यहाँ से। तो अब क्या करेंगे, इसको फिर से एक बार मैं कॉपी कर लेता हूँ फिलहाल के लिए। तो यहाँ पे मैं इसको पेस्ट करूँगा, कहाँ पे, प्रोजेक्ट में आएंगे, प्रोजेक्ट में आने के बाद इसको ओपन करेंगे और ऐप के अंदर इसको पेस्ट करना है। तो ऐप के अंदर पेस्ट करने के लिए आपको यहाँ से वन हटा के ये स्पेलिंग होनी चाहिए आपकी गूगल सर्विसेज डॉट जेसन की। तो यहाँ पे ये आ गया, आ गया तो ये अब हमारा काम चल पड़ेगा। तो फिर से इसको android पे लाते हैं और इसको जो ये हमने साइनिंग रिपोर्ट निकाली थी इसको फिर से ऐप पे लाते हैं और इस पे हमारे पास अब Firebase ऐड हो जाएगा। ऐड होने का आपने क्या करना है, यहाँ से ऊपर लिखना है आपने Firebase डेटाबेस। जैसे ये लिख दिया तो मतलब ये ऐड हो चुका है। तो इसको डेटाबेस लिख लेते हैं, नीचे जाके इसको इनिशियलाइज कर लेते हैं। Database is equals to Firebase database dot get instance. ठीक है, इतना काम करना है। इसके बाद आपने बनाना है डेटाबेस रेफरेंस, इसको mref is equals to जो डेटाबेस ऊपर बनाया है डेटाबेस डॉट गेट रेफरेंस। अब रेफरेंस पे हमको एक स्ट्रिंग चाहिए, ठीक है, तो स्ट्रिंग चाहिए तो स्ट्रिंग के लिए हम लोग देखेंगे अभी, देखो कहाँ से हम लोग डेटा लेने वाले हैं। तो मैं Firebase पे वापस आ जाता हूँ। ठीक है, Firebase में मैंने दो वीडियोस अपलोड करके रखी हुई है और यहाँ पे एक डेटाबेस मैंने बनाया हुआ है। देखो मैं दिखाता हूँ आपको क्या मैं कर रहा हूँ यहाँ पे। देखो जी, ये सब हम लोग इसका पैनल भी बनाएंगे अभी आने वाली सीरीज में। हम क्या करेंगे कि ऑटोमेटिकली किस तरह से वीडियोस अपने फ़ोन से ही अपलोड करेंगे और वही वीडियो में हम टाइटल भी डालेंगे और उसको वीडियो अपलोड कर देंगे, तो यहाँ ऑटोमेटिकली सारा डेटा सेट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैनुअली अभी मैंने वीडियोस का एक यहाँ पे एक टैग बनाया है, इसके अंदर मैंने मल्टीपल इसके चाइल्ड डाले हुए हैं, दो चाइल्ड डाले हुए हैं, यानी कि दो वीडियोस हमारे पास शो होंगी जिसमें एक यूआरएल आएगा वीडियो का, एक टाइटल आएगा, जो कि हम लोग शो करेंगे अपनी ऐप में। तो ये दोनों चीज़ें हम लोग लेंगे। इसके साथ ही ये जो वीडियोज़ की यूआरएल है ना, ये मैंने वीडियो यहीं पे स्टोरेज पे डाली हुई है, Firebase के ही स्टोरेज पे। ये सब हम लोग नेक्स्ट वीडियो में इसका पैनल भी बनाएंगे और यहीं से हम लोगों ने इसका यूआरएल लिया हुआ है यहाँ से। ठीक है जी, तो यही वीडियोस हम लोग यहाँ पे शो करवा रहे हैं। तो अभी क्या करेंगे हम लोग, इस डेटा को लेंगे जी। तो यहाँ पे हमारे पास किसका रेफरेंस लेंगे हम लोग, रेफरेंस लेंगे हम लोग वीडियोस का। वीडियोस के अंदर है ना दोनों, तो वीडियोस का रेफरेंस लेंगे।
ठीक है, अगर आपने मेरी Firebase की वीडियोस नहीं देखी है ना तो उनको देखो जरूर, ताकि आपको अच्छे से समझ आए हर चीज़। ठीक है जी, वीडियोस यहाँ पे लिख दिया और इसको मैंने क्लोज कर दिया। अब यहाँ से क्या करेंगे, m ref dot add value event listener new value event listener, और इसको मैंने यहाँ पे इफ कंडीशन दे दी और यहाँ पे बोल दिया कि अगर स्नैपशॉट यानी कि जो डेटा हमको मिल रहा है वो डॉट एग्जिस्ट मिल रहा है, यानी कि नल नहीं है, कुछ ना कुछ वैल्यू है Firebase के डेटाबेस में, तब क्या करें, तब क्या करेंगे हम लोग, ये सारा का सारा कोड यहाँ पे डालेंगे। इस कोड को डालने से पहले हम एक फॉर फॉर ईच लूप यहाँ पे लगाएंगे, फॉर लूप लगाएंगे। ठीक है, फॉर ईच लिखेंगे और यहाँ पे डेटा स्नैपशॉट, क्योंकि हमको सारा डेटा लेना है, एक ही डेटा नहीं लेना, हमको मल्टीपल डेटा लेना है, तो इसको मैं ऐसे दे दूंगा नाम और यहाँ पे स्नैपशॉट डॉट गेट चिल्ड्रन हम मेथड लगा देंगे। और इसके अंदर हम लोग क्या करेंगे ना, इसके अंदर हम लोग एक मैप बना लेंगे। ठीक है जी, मैप बनाओ, map map is equal to map में ही इसको टाइप कास्ट करना है और इसके आगे आपने लिख देना है जो एस हम लोगों ने अभी ये लिया ना, डॉट गेट वैल्यू। अब क्या होगा कि सारा सारा डेटा जो होगा यहाँ पे हमको स्नैपशॉट में मिलेगा। इस स्नैपशॉट के अंदर का जो डिटेल मतलब गेट चिल्ड्रन हम लोग लेंगे, तो गेट चिल्ड्रन यानी कि ये जो हमको स्नैपशॉट मिलेगा वीडियो का, इसके अंदर हम लोग चिल्ड्रन में आ जाएंगे। चिल्ड्रन कौन है, वन और टू। अब इन वन और टू के अंदर भी मल्टीपल डेटा है, तो मल्टीपल उस चिल्ड्रन तो हमारे पास यहाँ पे एस पे आ गया, इस एस पे तो सारे चिल्ड्रन हमारे पास आ जाएंगे, यानी कि वन और टू आ जाएंगे। लेकिन इस एस के अंदर भी मल्टीपल डेटा यानी कि टाइटल और यूआरएल है, वो मैप के थ्रू हम लोग ले लेंगे, अलग अलग कर लेंगे। ठीक है, इसलिए हम लोगों ने मैप बना लिया। तो अब हम लोग क्या करेंगे, ये सारा का सारा कोड यहाँ से उठाएंगे, इसको कट करेंगे और यहाँ पे इसको डाल देंगे मैप के नीचे। तो अब क्या होगा, ये फॉर ईच लूप जब जब रन होगा तब तब हमारे को डेटा मिलता जाएगा। तो जितने भी डेटा हमारे पास रहेंगे वो यहाँ पे हमको मिल जाएंगे। अब देखो हम लोगों ने सिर्फ दो लाइनें लिखनी है यहाँ पे, एक डेटा हैंडलर बनाना और उसको ऐड करना है, बाकी मल्टीपल डेटा नहीं चाहिए। अब एक ही से सारा काम हो जाएगा क्योंकि फॉर ईच लूप लगा रहे हैं। अब देखो यहाँ पे टाइटल ले रहे हैं हम लोग, तो अब क्या करेंगे, मैप डॉट गेट। अब देखो गेट लिख देंगे और यहाँ से हमको मैप से क्या मिलेगा, मैप के अंदर हमको ये दो चीजें मिल जाएंगी। अब दो चीजें क्या होंगी, टाइटल और यूआरएल। तो देख लेना यहाँ से स्पेलिंग जो लिखी होगी ना वही लिखनी है, वहां पे भी छोटा लिखा तो छोटा ही लिखना। तो ये टाइटल डॉट टू स्ट्रिंग यहाँ पे करेंगे, टू स्ट्रिंग कर देंगे तो ये हमारे को टाइटल मिल जाएगा यहाँ से। ठीक है जी, टाइटल मिल गया। अब यूआरएल चाहिए तो यूआरएल जो हमने स्टैटिक डाला हुआ था पहले इसको डिलीट करते हैं यहाँ से, क्योंकि अभी हम लोग यूआरएल जो है सर्वर से ही लेने वाले हैं Firebase की। तो मैप, तो जो मैप हमारे पास है इसी मैप के अंदर जाएंगे, फिर से डॉट गेट करेंगे, फिर से आप क्या लेंगे यूआरएल, तो अब वीडियो का यूआरएल भी हमारे को मिल जाएगा यहाँ से, डॉट टू स्ट्रिंग कर लेंगे इसको।
तो अब यहाँ से हमको मैप का डेटा भी मिल गया, ठीक है। मैप के अंदर जो आप ये ये टैग दे रहे हो ना, ये टैग सेम होना चाहिए जहाँ से आप ले रहे हो। तो अगर आपने गलती से यहाँ पे कुछ और डाल दिया तो ये मिलेगा ही नहीं आपको, यहाँ से नल वैल्यू आके ये आपका ऐप क्रैश हो सकता है। तो यहाँ से ध्यान रखना इस चीज़ को। तो यहाँ से हो गया सारा कोड। फिलहाल के लिए कुछ एरर हमको मिल रहा है, इसको देख लेते हैं। कोई तो एरर यहाँ पे है लेकिन दिख नहीं रहा, और इसको मैं रन करता हूँ। ये आ, मतलब यहाँ पे कुछ ऐसे ही दिखा रहा था एरर, अपने आप ही वो चला गया, ठीक है। कई बार Android स्टूडियो में इस तरह की चीज़ें हो जाती है, तो आप यहाँ से सिंक प्रोजेक्ट विद ग्रेडल कर लो या फिर लोड ऑल प्रोजेक्ट कर लो या फिर इसको इनवैलिडेट कैचे करके रिस्टार्ट कर लो, ठीक है जी। तो आपकी इस तरह के छोटे मोटे एरर्स अपने आप ही सॉल्व हो जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे ये ऐप हो रही है रन, तो यहाँ पे हमारी ऐप रन हो चुकी है और यहाँ पे ये वीडियो भी प्ले हो रही है। तो जो हम लोगों ने डेमो के लिए बनाई थी, एक तो वीडियो प्ले हो गई, दूसरी भी देख लेते हैं, ठीक है। दूसरी भी वीडियो यहाँ पे प्ले हो रही है। यहाँ पे देख सकते हो आप demo title two for video is here, ये हम लोगों ने टाइटल टू के लिए दिया हुआ था, ठीक है जी। तो ये यहाँ पे शो हो रहा है। तो जैसे ही हम लोग यहाँ से इसका टाइटल चेंज करेंगे ना, तो यहाँ से भी टाइटल चेंज हो जाएगा। तो देखो यहाँ पे वीडियो प्ले हो रही है, एमुलेटर है इसलिए थोड़ा सा स्लो प्ले हो रही है, अदरवाइज ये वीडियो यहाँ पे आपके फ़ोन में अच्छे से प्ले होगी। और ये हमारा सर्वर के साथ अभी कनेक्ट हो चुका है, Firebase के सर्वर के साथ। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग क्या करेंगे, इसको फिलहाल के लिए हम लोग इसी सर्वर के साथ चलाएंगे, Firebase के साथ। हम लोग इसका अपलोडिंग पैनल बनाएंगे जहां से हम लोग वीडियो अपलोड करेंगे और उसका टाइटल भी अपलोड करेंगे। इसके साथ ही हम लोग नेक्स्ट वीडियो के पार्ट में इसका जो ये शेयर बटन और डाउनलोड बटन जो है ना, इसको हम लोग हमारी इंटरनल स्टोरेज में सेव करेंगे और शेयर करने का ऑप्शन भी डालेंगे, जिससे डायरेक्टली हमारी वीडियो इस टाइटल के साथ और इस ऐप के यूआरएल के साथ शेयर हो जाएगी। तो लोग भी वहां से हम लोग इसको लोगों को भी शेयर कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सब देखेंगे नेक्स्ट वीडियोस में। तो इस सीरीज के साथ बने रहिए, इस चैनल के साथ बने रहिए। लाइक नहीं किया तो यार लाइक करो वीडियो को, और सब्सक्राइब नहीं करके रखा तो सब्सक्राइब करो ताकि नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तब तक के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका इस वीडियो को देखने के लिए।